नज़र में शोखिया लब पर मोहब्बत का तराना है, मेरी उम्मीद की जद में अभी सारा जमाना है। कई जीत है दिल के देश पर मालूम है मुझको, अरे कई जीत है दिल के देश पर मालूम है मुझको, सिकंदर हूँ मुझे एक रोज़ खाली हाथ जाना है, मुझे एक रोज़ खाली हाथ जाना है। नमस्कार, मैं हूं Vickey Ranjan और आप देख रहे हैं Success area का यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज हम बात करेंगे सेशन 2021-23 का क्वेश्चन पेपर बीएड का। और ये जो बीएड का क्वेश्चन पेपर है वह कौन सा है दोस्तों, तो हम लोग उस पेपर का नाम भी जान लेते हैं और पेपर कोड भी जान लेते हैं। दोस्तों, ये जो पेपर है उसका नाम है पाठ्यक्रम में भाषा, यानी लैंग्वेज अक्रॉस द curriculum. और इसका जो पेपर कोड है वह है दोस्तों T C one zero three, T C one zero three. तो ये जो वीडियो हम लोग देख रहे हैं, ये जो हमारा क्वेश्चन पेपर है दोस्तों, इसमें हम लोग जो है ना वह आंसर सहित जानेंगे कि जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस हैं उसका सही आंसर क्या होना चाहिए, क्या होगा, इसी की चर्चा हम लोग इसमें करेंगे। तो वीडियो के अंत तक बने रहिए और ये जो है क्वेश्चन पेपर इसको देखिए, क्योंकि आने वाले समय में ये जो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा या प्रीवियस हो जाएगा। और जब हम लोग कोई भी एग्ज़ाम देते हैं तो प्रीवियस ईयर्स का जो क्वेश्चन पेपर होता है वह हमारे लिए बहुत ज़्यादा मायने रखता है। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों, सबसे पहले जब हम लोगों को क्वेश्चन पेपर मिलता है तो हम लोगों को उसका जो निर्देश है वह पढ़ना चाहिए। निर्देश क्या हुआ है यहाँ पे दिया हुआ है, इसको देख लेते हैं। सबसे फर्स्ट में ये देखिए, क्वेश्चन पेपर 2021-23 सेशन का है। टाइम डेढ़ घंटा है, यानी 90 मिनट का समय मिलेगा आप लोगों को। फुल मार्क्स 40 है। फुल मार्क्स कितना का रहेगा? 40 का रहेगा। और दोस्तों, परीक्षार्थी यथासंभव अपने ही शब्दों में उत्तर दें। अपने शब्दों में उत्तर देने से होता क्या है कि जो कॉपी चेक करने वाले होते हैं उन्हें पता चल जाता है कि यह कौन से इसमें क्या यूज़ किया गया है, किताबी भाषा का यूज़ किया गया है या फिर अपने से लिखा गया है। और दोस्तों, उपांत के अंक पूर्णांक के घोतक है, यानी ऊपर जो है सबका अंक लिखा हुआ रहेगा और वही अंक के अनु वही जो अंक है वह बताएगा कि क्वेश्चन जो है वह कितना मार्क्स का है। तो देखिए यहाँ पे ग्रुप ए है, ग्रुप ए खंड अ, इसमें खंड अ में ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस हैं, यानी वस्तुनिष्ठ प्रश्न है। इसमें क्या होता है तो चार ऑप्शंस हमारे पास रहेंगे और चारों में से एक जो है सही रहेगा, उसको चुन करके बताना है। तो दो दो नंबर का पाँच क्वेश्चन रहेगा, टोटली दस नंबर का रहेगा। देखिए हम लोग शुरू करते हैं। क्या है क्वेश्चन कि दिए गए विकल्पों में से सही उत्तर को चुने। Question number A, question number A जो है वह क्या बोलता है कि क्वेश्चन नंबर ए बोल रहा है कि भाषा शिक्षण में एक रणनीति के रूप में कहानी कहने का क्या उद्देश्य है। कि जब हम लोग भाषा शिक्षण कर रहे हैं तो उसमें कहानी कहने का क्या उद्देश्य है। तो ए नंबर ऑप्शन है नैतिकता सिखाना, कहानी को फिर से बताना, शिक्षार्थी को भाषा से जोड़ना या फिर शिक्षार्थियों की स्मृति का परीक्षण। तो इसका सही जवाब हो जाएगा दोस्तों option number C. Option number C जो है शिक्षार्थियों को भाषा से जोड़ने के लिए हम लोग कहानी का सहारा लेते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर टू की ओर आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर जो बी है हमारा वह क्या बोलता है? क्वेश्चन नंबर बी बोल रहा है कि छात्रों के सुनने के कौशल को विकसित करने के लिए कौन सी गतिविधि शामिल नहीं की जाएगी। सुनने के कौशल पूछ रहा है, तो सुनने के कौशल को जो विकसित करने का कौन सा गतिविधि नहीं शामिल होगा? कविता सुनना ये तो शामिल हो जाएगा, लेख लिखना है दोस्तों, फिल्में देखना और कहानी सुनना। तो ये जो है तीनों से हमें सुनने की क्षमता क्षमता जो है हमारे अंदर विकसित होगी। लेकिन ये है लेख लिखना, इससे सुनने की क्षमता में कोई विकास नहीं होगा, इसलिए इसका सही जवाब हो जाएगा दोस्तों लेख लिखना। चलिए ऑप्शन नंबर टू। अब क्वेश्चन नंबर सी की ओर हम लोग आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सी क्या पूछता है कि वाह ये जो है बहुभाषावाद क्या है, मल्टीलिंगुअलिज्म किसे कहते हैं? तो यह केवल एक भाषा का प्रयोग है, ऑप्शन दिया हुआ है। दूसरा है शिक्षण अधिगम में विदेशी भाषाओं का उपयोग करना। तीसरा है कि यह किन्हीं दो या दो से अधिक भाषाओं का प्रयोग है या फिर त्रिभाषा सूत्र है। तो दोस्तों इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री, यानी ऑप्शन नंबर थ्री, यह जो है किन्हीं दो या दो से अधिक भाषाओं का प्रयोग है और ये जो है हमारा सही आंसर हो जाएगा दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर डी की ओर। क्वेश्चन नंबर डी जो है वह क्या पूछता है कि निम्नलिखित में से कौन सा भाषा सीखने का आधारभूत कौशल नहीं है? पढ़ना, लिखना, बोलना या फिर देखना। तो ये जो है भाषा सीखने का कौशल नहीं है। हम लोग भाषा सीखने के कौशल में क्या देखे हैं दोस्तों? तो L S R W, listening, speaking, reading और राइटिंग, इसके अलावा कोई नहीं है। तो इसमें सही जवाब जो है वह ऑप्शन नंबर फोर हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर ई की ओर आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर ई क्या पूछता है कि language across the curriculum means, यानी संपूर्ण पाठ्यक्रम में भाषा का क्या अर्थ है? तो भाषा को गैर भाषा विषय में पूरे पाठ्यक्रम में लागू किया जाता है।
ऑप्शन नंबर ए है कि भाषा को गैर भाषा विषय में पूरे पाठ्यक्रम में लागू किया जाता है, यानी गैर विषय में, ठीक ना, गैर भाषा विषय में हम लोग कोई भी भाषा का यूज़ कर रहे हैं, शामिल कर रहे हैं तो वो है। या फिर शिक्षी हिंदी को पाठ्यक्रम के लिए अनिवार्य भाषा बना दिया गया है, या पाठ्यक्रम में लागू की गई विदेशी भाषा, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही जवाब दोस्तों ऑप्शन नंबर ए ही हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए जो है वह होगा कि कोई भी गैर भाषा का विषय है उसमें हम लोग अपने भाषा को शामिल कर रहे हैं, पूरे पाठ्यक्रम में लागू कर रहे हैं, तो वही है पाठ्यक्रम में भाषा, उसी का मतलब होता है। तो इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर ए होगा। चलिए अब आगे देखते हैं आगे क्या पूछा गया है। तो आगे है ग्रुप बी, ग्रुप बी खंड ब, इसमें लघु उत्तरणीय प्रश्न है, शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन है। यह जो है पाँच पाँच नंबर का दो को क्वेश्चन बनाना है हम लोगों को। Answer any two question of the following, ये सबसे ज़्यादा है, इसको हम लोगों को पढ़ लेना है कि कितना क्वेश्चन बनाना है। बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट होते हैं जिन्हें पता नहीं चल पाता है कि दो क्वेश्चन बनाने हैं या कितने बनाने हैं, तो बहुत सारी गलतियां कर बैठते हैं उस समय। चलिए निम्नलिखित में से किन्हीं दो प्रश्नों के उत्तर देने हैं। भाषा विकास की विशेषताएं का विशेषताओं का उल्लेख कीजिए, इसकी भी क्या विशेषताएं हैं उसका उल्लेख करना है। क्वेश्चन नंबर थ्री की ओर आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री जो है वह पूछता है कि भाषा अधिग्रहण और भाषा सीखने के बीच जो है वह क्या अंतर है, अंतर कैसे हम लोग करेंगे। तो ये उसके बाद फोर नंबर जो क्वेश्चन है वो फोर नंबर क्या है, तो भारतीय विद्यालय के संदर्भ में बहुभाषावाद की प्रकृति को लिखना है कि भारतीय विद्यालय में बहुभाषावाद की प्रकृति जो है वह किस प्रकार से है, कैसी है। उसके बाद है फाइव नंबर क्वेश्चन की भाषा सीखने में साहित्य की भूमिका के बारे में लिखे, यानी पांच क्वेश्चन दिया हुआ रहेगा, पांच में से दो क्वेश्चन आप लोगों को चुन करके बनाने हैं जो सेक्शन बी है उसमें। चलिए सेक्शन सी हम लोग देखते हैं। सेक्शन सी क्या है, खंड स जो है लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन, यानी दस दस नंबर के दो प्रश्न रहेंगे, दो सवालों का जवाब हम लोगों को देना पड़ेगा। निम्नलिखित में से किन्हीं दो प्रश्नों के उत्तर दें। इसमें क्या है, तो how can we develop listening skill among the students with the help of with the help of various materials and activities, यानी यहाँ पे कि विभिन्न सुनने की सामग्रियों और गतिविधियों की सहायता से छात्रों के सुनने के कौशल विकास को हम कैसे सिखा, कौशल को हम कैसे सिखा सकते हैं, सुनने के कौशल को हम लोग कैसे बता सकते हैं विभिन्न सामग्रियों या गतिविधियों की सहायता से। क्वेश्चन नंबर सेवन जो है वह क्या पूछता है कि what is the relationship of language with society, how do the demands of society change the content of language teaching, यानी भाषा एवं समाज में क्या संबंध है और समाज की मांगें भाषा शिक्षण की विषय वस्तु को किस प्रकार परिवर्तित करती है। अगला है कि discuss the importance of speaking skill for a school student, how will you develop the speaking skill of your students, कि विद्यार्थियों के लिए वाचन कौशल का क्या महत्व है और बच्चों में बोलने के संबंधी कौशल आप जो है वह किस प्रकार से विकसित करेंगे।
उसके बाद अगला जो है नौ नंबर क्वेश्चन, वह नौ नंबर क्या पूछता है कि भाषा सीखना और भाषा के माध्यम से सीखने का अर्थ जो है वह क्या है। Explain the meaning of learning language and learning through language, यानी भाषा सीखना और भाषा के माध्यम से सीखना, ये दोनों का अर्थ जो है वह उदाहरण सहित समझाना है। तो दोस्तों ये जो था हम लोगों ने देख लिया सेशन दो हज़ार इक्कीस तेईस का क्वेश्चन पेपर। वीडियो अगर अच्छा लगा होगा तो बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं हम लोग अगले क्लास में एक नए पेपर के साथ। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद।